अन्मोल तेरा जीवन यूही कवा रहा है अन्मोल तेरा जीवन यूही कवा रहा है इस और तेरी मन्जिल उस और जा रहा है अन्मोल तेरा जीवन यूही कवा रहा है अन्मोल तेरा जीवन यूही कवा रहा है मनुश्य जीवन इतना स्पेशल है लेकिन हम उन्हें यूही कवा रहा है हम सब भगवान के बच्चे हैं भगवान का घर भगवान का धाम हमारा घर है लेकिन भगवान से बीछड कर यह भौतिक दुनिया में कहां सुख है इसलिए हमें समझना चाहिए जो हमारे माता पिता हमारे लिए वेट कर रहे है गोलो गुरंदावन में वैकुंड में वहां हमें जाना है इस और तेरी मन्जिल है इस और तेरी मन्जिल कुस और जा रहा है अन्नमोल तेरा जेवन युहीग वारा है अन्नमोल तेरा जेवन युहीग वारा है हमारे घर में वैकुंट में गोलो गुरंदावन में इतना आनन्द इतना प्रेम है और उसी आनन्द को खोजने के लिए हम यह दुन्या में भी प्रयास करते हैं लेकिन यह दुन्या में यह शरी सुक के अलावा तो दुसरा सुक हाई ही नहीं इसले हम को भी कोई प्रयास करते हैं हेर स्टाइल अब मैंने रिसेंटल एक फोटो देखा था एक यंग स्टर था उसका है स्टाइल था क्रोकोडाइल अपने बालो को इस प्रकार से बनाया है कि क्रोकोडाइल बनाया तो मैं सोच रहा था कि अपने बालो को अलग-अलग स्टाइल देकर हम लोग सुक भोगने का प्रयास करें सुक शोदने का प्रयास करें लेकिन माइंड की जो समझ्चा है माइंड में जो चल रहा है प्रावलम वोसी बालों का हेर स्टाइल चेंज करने से तो नहीं होने वाला है आपकोर्स हेर स्टाइल भी रखो एंजामेंट भी प्रैस करो, एंजामेंट भी करो, कोई प्रावलम नहीं है लेकिन एंजामेंट करने के लिए भी भगवान के भक्ति का ग्यान होना आवश्यक है जैसे हम लोग जो कोई अनाज जब कोई अन खाते हैं तो अन में एक राइट अमाउंट सॉल्ट होना चाहिए नमक होता है नमक अगर आप एक्जैक्ट अमाउंट में हो तो उसमें मजा आता है अगर कुछ भी नमक नहीं है तो भी मजा नहीं आएगा बिल्कुल अगर नमक नहीं तो मजा नहीं आएगा और बहुत ज़्यादा नमक है तो भी मजा नहीं आएगा तो राइट अमाउंट नमक डालना अर्थ का अर्थ है जब हम भगवान के भक्ति का ज्ञान लेते हैं तो हमें पता चलता है कि इवन इस दुन्या में भी कैसे सुक भोगना चाहिए अनमोल तेरा जीवन यू ये गमारा हां है सपनों के नीद में ही यह रात ढल न जाए सपनों के नीद में ही यह रात ढल न जाए पल भर का क्या भरोसा यह जा निकल न जाए पल भर का क्या भरोसा कही जा निकल न जाए किमती की है यह सासे यू ही गमारा है किमती की है यह सासे यू ही गमारा है इस और तेरी मंजिल पुस और जा रहा है अनमोल तेरा जेवन यू ही गमारा दूरे सपनों की नीद में ही प्रवपाजी बताते हैं एक होता है नाइट ड्रीम तूसरा होता है डे ड्रीम जब हम रात को सोते हैं छे गंटा सोते हैं तो रात में सपना आता है कभी-कभी हम सपने में देखते हैं कि मैं राजा बन गया हूँ कभी-कभी सपने में हम देखते हैं मैं रानी बन गई हूँ और सपना जो भी 10-15 मिनिद आदा घंडा जो भी चलता है राजा रानी का रोल करते हैं जैसे सुबह उड़ जाते हैं पता चलता है कि वो तो सपना था वो एक्चिन में राजा था ही नहीं यह रानी थी ही नहीं अरे उसी प्रकार से वो जो रात का सपना है वो जादा से था छे घंटा तक चलेगा और यो जो दिन का सपना है वो 60-70-80 साल तक चलता है लेकिन दोनो सपने ही है अनमोल तेरा जीवन यो ही गवा रहा है अनमोल तेरा जीवन यो ही गवा रहा है जाएगा जब जहां से जाएगा जब यहां से कोई नसात होगा जाएगा जब जहां से कोई नसात होगा इस हाथ जो दिया है उस हाथ जाके लेगा कर्मों की है ये खेती पल आज पा रहा है कर्मों की है ये खेती पल आज पा रहा है इस और तेरी मंज उस और जा रहा है इस और तेरी मंज उस और जा रहा है कर्मों की खेती है कभी कभी लोग पूछते है भारत भूमी में लोग तो धर्म का पालन करते है फिर भी इतना दूख यू है या धन नहीं है या बहुत सारे दूख है लेकिन वेस्टन कंट्रीज में देखो जादा तर लोग धर्म का पालन करते नहीं है लेकिन वह बहुत सब कुछ है उनके पास ऐसा है कि जब हम लोग ये जनम में अच्छा कर्म करते हैं तो वही वेक्ति को नेक्स जनम में अच्छा फल भी मिलता है अगर आज आप किसी कंट्री में, किसी देश में, किसी जाती, किसी धर्म में अगर आप देखते हों कि लोग दिखने में सुन्दर है पैसा है, धन है ये समझना चाहिए कि उन्होंने पिछले जनम में कुछ कुण्य कर्म किये हैं और आज उसका वो फल पा रहे हैं, लेकिन आज इस जनम में अगर हम अच्छे कर्म नहीं करेंगे, तो उसका अपने नाम भी होगतना पड़ेगा, इसलिए अगर आज कोई दिखते हैं, आप कोई भिकारी है, जनम से ही अंदा है, वो कोई भगवान का दोश नहीं है, हमारे ब ममता के बंधनों ने, क्यू आज तुझे को घेरा ममता के बंधनों ने, क्यू आज तुझे को घेरा सुक में सभी है साती, दुख में न कोई तेरा सुक में सभी है साती, दुख में न कोई तेरा दुख में न कोई तेरा तेरा ही मुह तुझको यो ही रुला रहा है तेरा ही मुह तुझको यो ही रुला रहा है इस ओर तेरी मन्जिल उस ओर जा रहा है अन्न मोल तेरा देवन जो ही गवारा मुझे ममता के बंदल, देखिये, we should love everyone, but without being attached to someone हमें सबसे प्रेम करना चाहिए, एंक किसी से आसकत नहीं रना चाहिए ममता के दो अर्थ है, एक तो हता है उस वेक्ति के आत्मा के उपर प्रेम करना जो कि शास्त्र में recommended है और दुसरे ममता का आर्थ है उस वेक्ति के भवतिक शरी के उपर आकरसित हो जाना या उसके भवतिक जो पोजेशन्स है उसकी जो सुविदाएं है उसके उपर आकरसित हो जाना तो जो दुसरा ममता है उसके आत्मा के उपर प्रेम करना वो सही है तेरा ही मोह तुझे को यू हे रूला रहा है तेरा ही मोह तुझे को यू हे रूला रहा है इस और तेरी मन्जिल है इस और तेरी मन्जिल उस और जा रहा है अन मोल तेरा जीवन यो ही गवा रहा है कि मौल तेरा जीवन यो ही गवाँ हाँ रहे कृष्णा हरे कृष्णा रहे हरे हाड राम हरे राम राम हरे हरे मौल तो पेरा नहीं कृष्णा हुआ है आरे प्रुसने प्रुवाँ जीवन जो उभा सॉब्षो और ऑनुमुल तेरा जीवन जो मत blir हुआ अनमोल तेरा जेवन यो ही गवार है तथा और अधिक जानकारी के लिए आजी टायल करें 8-7-6-7-8-4-5-8-4-5